और कैसे हैं आप सब? दिसंबर अटेम्प्ट के लिए जब मैंने पिछली बार कुछ रिवीजन लेक्चर्स अपलोड किए थे तो मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के बहुत पॉजिटिव मैसेजेस आए। कई सारे स्टूडेंट्स ने मुझे आ, काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिया उन क्लासेस को लेकर। लास्ट सेशन में ना मेरे पास थोड़ा टाइम कम था, मैं कई बार ये बात बता भी चुका था, कुछ कमिटमेंट्स थे जिसकी वजह से मैं ज़्यादा वक्त नहीं निकाल पा रहा था रिविजन लेक्चर्स डालने के लिए। पर इस बार ना मेरे पास कुछ सरप्लस टाइम है और जिसको मैं यूज करना चाहूंगा उन रिविजन लेक्चर्स की सीरीज को वापस से रीस्टार्ट करने के लिए। अब उसको आप Fast Track Batch बोल दें, आप उसको डिटेल्ड रिवीजन बोल दीजिए या फिर मैराथन बोल दीजिए, जो आपको बोलना है बोलिए, लेकिन मुद्दा यह है कि मैं टॉपिक्स को इस तरीके से करवाऊंगा कि वो ऐसा भी ना हो कि बहुत शॉर्ट में रिवीजन हो जाए और ऐसा भी ना हो कि रेगुलर बैच की तरह लगे, कुछ Fast Track Batch की तरह ही आप समझ लीजिए कि ऐसा कुछ करने वाले हैं। और मैं इस बार जो ये सीरीज लेके आने वाला हूं इसमें मेरी कोशिश रहेगी कि हम इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कवर करें और मैं कोशिश करूंगा कि जो चैप्टर्स ऑलरेडी डले हुए हैं उनके अलावा दूसरे चैप्टर्स डालूं। जैसे आप देखेंगे कि Ratio Analysis की डिटेल रिवीजन डली हुई है, Marginal Costing का डिटेल रिवीजन डला हुआ है और बजटरी कंट्रोल, कई सारे टॉपिक्स आप देखेंगे डिटेल रिवीजन के नाम से वहां डले हुए हैं और वो एक तरह से Fast Track Batch ही है। उसमें मैंने सारे पास्ट ईयर के एग्जाम एमसीक्यू सॉल्व करवाए हैं और पूरा कॉन्सेप्ट मैंने उसमें कोशिश करी है बताने की। ऑफ कोर्स रेगुलर बैच जितना डिटेल्ड नहीं है, लेकिन स्टिल एक आपको एक ओवरव्यू, एक अच्छे से जिस बच्चे ने बिल्कुल नहीं भी पढ़ा है उसको भी थोड़ा बहुत तो बेनिफिट उससे मिल ही जाएगा। तो हम ऐसा करेंगे, जो टॉपिक्स ऑलरेडी डले हुए हैं उनके अलावा पहले हम दूसरे टॉपिक्स डालने की कोशिश करेंगे और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इस बार कवर करने की हम जो है एफर्ट लगाएं। हम जैसे एफएम में कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो गया, security analysis and portfolio management हो गया, कैपिटल बजटिंग हो गया, और ऐसे ही CMA में भी अगर हम देखते हैं तो काफ़ी टॉपिक्स तो मैंने बड़े-बड़े डाल दिए हैं और भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हम कोशिश करेंगे कि हम यूट्यूब पर अपलोड करें। और इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मेरा पहला ऑब्जेक्टिव रहेगा। दूसरा, पास्ट ईयर के एग्जाम एमसीक्यूज हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जो अभी लेटेस्ट अटेम्प्ट गया है उस तक के सारे एग्जाम एमसीक्यूज मैं जो है इस सीरीज में करवाने की कोशिश करूं। और उसके अलावा जो मुझे लगता है कि स्टडी मटेरियल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे। अब ये सीरीज हम स्टार्ट कब करेंगे? ये सीरीज मैं स्टार्ट करने का सोच रहा हूं मोस्ट प्रोबेबली आज फोर्टीन्थ ऑफ मार्च है, तो आ, कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीक तक इसको हम स्टार्ट कर दें। बट स्टिल ना मैं जानना चाहूंगा कि आप में से कितने बच्चे जो हैं वो इस रिवीजन सीरीज में इंटरेस्टेड हैं, ताकि मुझे भी एक मोटिवेशन रहे कि हाँ बहुत बच्चे हैं जो वेट कर रहे हैं। तो आप या तो इस वीडियो पे कमेंट भी, कमेंट तो चलो छोड़िए, आप ऐसा करना मेरे को ना आप डायरेक्ट एक मैसेज छोड़ सकते हो। मेरा डायरेक्ट नंबर आप लिख लीजिए 9811504471।
मैं आपके लिए एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना दूंगा और फिर इस सीरीज से रिलेटेड उसमें जितने भी अपडेट्स वगैरह होंगे, जैसे कि नोट्स वगैरह कि कैसे कि जो पीडीएफ नोट्स हम यूज़ करेंगे एग्जाम क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, वो मैं उसमें शेयर कर दिया करूंगा। और बाकी जो भी मुझे और अपडेट्स देने होंगे एग्जाम से रिलेटेड वो मैं उस ब्रॉडकास्ट लिस्ट में जो है शेयर कर दिया करूंगा। आप क्या शेयर कर सकते हैं, आप मुझे क्या शेयर करेंगे इस नंबर पर, आप अपना नाम मुझे व्हाट्सएप करेंगे, ठीक है। और आप एक बात और लिख दीजिएगा, interested in interested in fast track batch, interested in fast track batch, ये आप मेंशन कर दीजिएगा। उसके अलावा अगर आप, ये ऑप्शनल है, तीसरा ऑप्शनल है, अगर आप अपनी सिटी मेंशन कर पाएँ तो वो भी मुझे अच्छा लगेगा अगर आप मेंशन कर देते हैं तो, ताकि मुझे पता लगे कि अच्छा दूसरी सिटी से भी स्टूडेंट्स जो हैं वो इस Fast Track Batch में इंटरेस्टेड हैं। बाकी तीसरा ऑप्शनल है, पहली दो बातें आप लिख देंगे तो मैं आपको एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड करूंगा और ताकि फिर आपको इस सीरीज से रिलेटेड जो है अपडेट्स वगैरह मिलते रहे। एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं जल्दी लेके आने वाला हूं और वो होगी रिगार्डिंग टेस्ट सीरीज, और उसको भी मैं जल्दी अनाउंस करूंगा यूट्यूब पर ही। बाकी आ, मिलते रहेंगे हम। Thank you so very much, take care, bye.